वंदे मातरम वेलकम टूडे एक्जाम क्लासे जी हाँ दोस्तो इस वीडियो में हम बात करने वाले SI भरती में पूछे जाने वाले साइन्स से समंदित most important question करेंगे दोस्तो जो दोस्तो आप भी SI competition level की त्यारी कर रहे हैं तो इस वीडियो को द्यान से देखेगा और इन question को द् दोस्तो वह भी किसके science के दोस्तो क्यूशन लेके आए हैं तो चलिएगा दोस्तो द्यान से वीडियो को देखेगा जरा भी इसकी बनाग गीजेगा और क्यूशनों को नोड तो जरूर गीजेगा दोस्तो तो आपके सामने पहला question निम्न मैस से कौन पूर्ण इस्तंबग प पर जिवी हैं तो इसका सही answer कौन सा होगा option number six correct होगा अगला question आपके सामने question number second गुलाब का पोदा अपने जैसा का एक नया पोदा किसके माधियम से त्यार करता है फूल, जड, तना, पता तो इसका सही answer का दोस्तो option number six correct तने के माधियम से गुलाब का पोदा अपने जैसा एक नया पोदा त्यार करता है option number six correct होगा अगला question आपके सामने एक कोशी के सुक्षन जीव है इस पैरोग गाईरा विसानू पेरामीसियम हाइडरा तो इसका सही answer का दोस्तो option number six correct पेरामीसियम है जो एक कोशी के सुक्षन जीव है next question आपके सामने उद्योगों में निमल लिकेत सुक्षन जीव में से कौन सा एक परकार सरवादी ग्यापक रूप से उप्योग में आता है जिवानू जिवान और कवक जिवानू और सेवाल जिवानू सुक्षम सेवाल और कवक तो इसका सही answer होगा दोस्तो option number six correct होगा जिवानू सुक्षम सेवाल और कवक उद्योगों में निमल लिके सुक्षम जीव में से शीवानू सुक्षम सेवाल और कवक एक परकार सरवादिक व्यापक रूप से उप्योग में आता है नेक्स्ट क्योशन के और जाने से पहले मैं आपको बतातू अगर इन क्योशनों को आपको पीडियप चाहिए तो दोस्तो हमारे टेलिग्राम चैनल टूड़े एक्जाम क्लासेज को जोईन कीजिगा जिसका लिंक है वो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है मनुश्य की जैविक गड़ी कहलाती है पीनियम काई थाइमस थाईराइड हाइपो थेलमस तो इसका सही आप सेनोगा दोस्तों ऑप्सटर नुमर एस क्रेक्ट मनुश्य की जैविक गड़ी है वो पीनियम काई कहलाती है अगला किवशन विशन सर्दी में ठंडे देसों में पानी की पाईपे फट जाती हैं क्योंकि जमने पर पानी फैलता है पानी की पाईपों के संकुचंग के कारण उच वाईव मंडिली दाप के कारण उप्युक सभी के सिर्वक परभाव से अगला किवशन आपके सामने एक नक सत्र कारण निर्बर करता है उसकी सूरिय से दूरी पर तिर्जय पर गनतों पर प्रष्टे ताप पर तो इसका सही आप्शनों का दोस्तों आप्शन नमर्ड डी इसक्रेग प्रष्टिय ताप पर निर्बर करता है किसका एक नक सत्र का रंग है अगला क्यूशन लंबी दूरी के बेतार संचार के लिए अपएक सित तरंगे हैं अवरत तरंगे, पराबेंगनी कीने, रेडियो कीने, रेडियो सुक्सम तरंगे तो इसका सही nutrition होगा दोस्तों option number B इसका पराबेंगनी केने लंबी दूरी के बेतार संचार के लिए अब एक सित्र पराबेंगनी केडा होती ہے जो एक मादियम से दूसरे मादियम के संचार को बहुत लम्मी दूरी तक आवान करती है अगला क्योशन आपके सामने निमनो तक मैंसे दवनी को वेग सरवादिक किस्मे होता है जल, हवायू, इस पात लकडी तो इसका सही आंसरों का दोस्तों, आपसर नमब सी, इस पात मैं सबसे दवनी का वेग सरवादिक होता है अगला क्योशन है, वर्षा की बूंद का आकार, बोलाकार, किस कारण से होता है स्यानता, प्रश्चतनाव, परतियासता, गुरुतू तो इसका सही आपसरों का दोस्तों, आपसर नमब बी, इस करेक्ट, प्रश्चतनाव, वर्षा की बूंद का आकार का गुलाकार, प्रश्चतनाव के कारण से होता है नेक्स्ट क्यूशन आपके सामने, शरीर की सबसे बड़ी गरंती कौन सी है लार गरंती, थाइरेट गरंती, यकरत गरंती, अमा से तो इसका सही आपसरों का दोस्तों, आपसर नमब सी, इस करेक्ट, यकरत गरंती सरी की सबसे बड़ी गरंती कौन सी है ये क्रत गरंती Next question मनुष्य में मादा जनन अंग के किस हार्मोन का इस्तराव होता है एश्ट्रोजन, प्रोजेट इस्टरोन, रिलेके सिन सभी कतन सत्य है तो इसका सही option होगा दोस्तो option number six ग्रेलेकसिन मनुसिय में मादर जनन अंग के रिलेक्षिन हार्मोन का इस्तराव होता है ओप्षन नमबर सीज क्रेक्ट होगा नेक्स्ट क्यूशन मनुसिय में ऐसी गतियों का नियंतरन किसके द्वारा होता है सेरी ब्रम, थाइराड, सेरी बेलम इनमें से कोई नहीं मनुसिय में ऐसी गतियों का नियंतरन है वो सेरी ब्रम द्वारा होता है अगला क्यूशन आपके सावने सरीर का तापकरण कहां नियंतरिस होता है इस्पैनल काड, सेरी बेलम, हाइपो थेलमस, प्यूट्यूरेट तो इसका सही आंसर होगा दोस्तो तो औसमें सरीर का तापकरण नियंतरिस होता है अगला क्यूशन आपके सामने अमीबा में भोजन का अंतरिकरण किसके द्वारा होता है गुट्पात, कोशिका मो, सीलिया, गुद्धत द्वार तो इसका सही आंसर होगा दोस्तो option number A, कूटपाद के द्वारा Amoeba में भोजन का अंतरगर्ण होता है, जिसे Amoeba जीव हैं, जो भोजन की ग्रेंड करता है वो कूटपाद के मादिम से करता है Next question आपके सामने, William Shakespeare के Natak Othala में Othala की पत्नी का नाम क्या है इसका सही आंसर होगा दोस्तो Dash Day Mona Elizabeth Bennett, Helen Dash Day Mona, Julian तो इसका सही आंसर होगा Dash Day Mona अगला क्योशन, इनमें से कौन सी गैस हवा में से भरी जाती है भारी है, कार्बन मोनो अक्साइड, नियोन, मिथैन कार्बन डै ओक्साइड, तो इसका सही आंसर होगा दोस्तो, option number D, कार्बन डै ओक्साइड है वो गैसों में से सबसे भारी गैस होती है, कौन सी है कार्बन डै ओक्साइड, CO2 अगला क्योशन आपके सामने इनमें से कौन सा तत्व दातू है, सल्फर, सिल्वर कार्बन, क्लोरिक तो इसका सही आंसर होगा दोस्तो, option number B, सिल्वर है जो तत्व है, कौन सा है दातू है अगला क्योशन, nucleus में परमानु कर्मांग, atomic नमबर को दर्शाता है proton, neutron, electron, hydron, तो इसका सही option होगा दोस्तो, option number A, सिल्वर proton को दर्शाता है next question, एक hydrogen atom में कितने neutron होते हैं एक, दो, तीन, या कुछ नहीं तो इसका सही option होगा दोस्तो, option number D, इसका कुछ भी नहीं होते है एक hydrogen atom में कुछ भी neutron नहीं होते है या neutron होते ही नहीं है अगला क्योशन आपके सामने निमल लिकित में से किस परमाणू का वियास सबसे बड़ा है लोडीन, फ्लोरीन, क्लोरीन, ग्रोमीन तो इसका सही option होगा दोस्तो option number C, इसका एक्ट है क्लोरीन में परमाणू का वियास सबसे बड़ा होता है अगला क्योशन आपके सामने निमल लिकित में से किन कणों में सकारात्मक आवेस होता है निव्टरोन, प्रोटोन, एलेक्ट्रों, क्रिप्टॉन तो इसका सही आंशर होगा दोस्तो option number B is ग्रेए प्रोटोन में कणों का सकारात्मक आवेस होता है अगला क्योशन आपके सामने इलेक्ट्रोन में सम्तुले प्रटी दरुकणों को कहा गया है न्यूट्रोन, एटी इलेक्ट्रोन, प्रोटोन, प्रोजिटोन तो इसका स्यासरोगा दोस्तों अप्सिर नमर्ट डिस्क है प्रोजिटोन, इलेक्ट्रोन के सम्तुले प्रटी दरुकणों को प्रोजिस्टॉन कहा किया है क्या कहा है प्रोजिस्टॉन नेक्स्ट किसन आपके सामने सूरे की उर्जा किस मादिम से उत्पन होती है एटम फिशियन, सोलर एनरजी उस्मा विदूद या ग्रिवेटिशनल एनरजी तो इसका सही आंसर हो का दोस्तो आप्सियन नमर सी इसका है उसमा विदूद से सूरे की उर्जा उत्पन होती है नेक्स्ट किसन आपके सामने एक ऑक्सिजन परमाणू में कितने सहियोजी इलेक्रॉन होते हैं दो, छे, आट या सोला तो इसका सही आंसर हो का दोस्तो आप्सियन नमर विदूद से सामने इसमें से कौन सी एक राशाइनिक पर्तिक्रिया नई है डेक्योग, पोजिशन, ऑक्सिडेशन, ग्रेविटी, हाइड्रोलेसिस तो इसका सही आंसर होगा दोस्तो आप्सियन नमर सी इसका है ग्रेविटी, गुरुत्व गुरुत्व एक राशाइनिक पर्तिक्रिया नई होती है अगला क्योशन इन में से कौन सा राशाइनिक परिवर्तन का एक उदारता है उद्रुपारतन, सटी, इसपर्श्टिकरन, निश्रियकरन, आस्वन तो इसका सही आंसर होगा दोस्तो अगला क्योशन आपके सामने ऑक्षिकरन पर्तिक्रिया में निश्रियकरन है इलेक्ट्रोन में वर्दी, इलेक्ट्रोन में कमी होती है प्रोट्रोन में वर्दी होती है, प्रोट्रोन में कमी होती है तो इसका सही आंसर होगा दोस्तो ऑप्षिकरन निश्रियकरन में कमी होती है किस पर्तिक्रियकरन पर्तिक्रिया के तहत अगला क्योशन आपके सामने वहा एक मात्र धातू कौन सी है जो कमरे में ताप पान पर दरू में बजल जाती है मरकरी, ब्रोमिन, क्लोरिन, गैलियम तो इसका सही आंसर होगा दोस्तो ओप्सन नुमर बी इसका है ब्रोमिन ब्रोमिन एक मात्र ऐसी धातु है जो कमरे के ताप और दरू में बजल जाती है अगला क्योशन आपके सामने गरम हवा में गुबारों में से कौन सी गैंस परियोग की जाती है हीलियम, प्रोपेन, कार्बन डैयोकसाइड, नाइट्रोजन तो इसका सही आंसर होगा दोस्तो ओप्सन नुमर ए इसका हीलियम गरम हवा में गुबारों में हीलियम गैंस परियोग में की जाती है अगला क्योशन आपके सामने निमलिकेद गैसों में से किस में एक ठीकी गंध होती है अमोनिया, कार्वन डेय अक्साइड, ऑक्सिजन, हाइडरोजन जिसका सही आंसर होगा दोस्तों आप्सिन नमर एसका है अमोनिया गैस में एक ठीकी गैस होती है अगला क्योशन आपके सामने उस परकिरिया का क्या नाम है जिसमें गैस सिदही ठोस में वस्तू सॉलिड में परिवर्थित होती है सबली मेशन, डिपोजिशन, कंडेसेशन, इवर पोजेशन तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों इवे पोरेशन, इवे पोरेशन उस परकिरिया का नाम है जिसमें गैस सिदही ठोस में वस्तू सॉलिड में परिवर्थित होती है क्या नाम है इवे पोरेशन अगला क्योशन आपके सामने अगला क्योशन आपके सामने पर्चूर मात्रा में उप्लब्द जोलन सिल्फ प्राकर्टिक गैंस कौनसी है प्रोपेन, मिथेन, इथेन, ब्यूटेन तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों आप्शन नमब बी इसक्रैक मिथेन पर्चूर मात्रा में उप्लब्द जोलन सिल्फ प्राकर्टिक गैंस कौनसी है अगला क्योशन आपके सामने एक घरेलू गैस सिलेंडर में LPG में संग्राइट की जाती है थोस अवस्ता, गैस अवस्ता, तरल अवस्ता किसी भी अवस्ता में संग्राइट की जाती है तो इसका सही आशर होगा दोस्तो ओप्सन नमबर सी इस क्रेक्ट तरल अवस्ता में एक घरेलू गैस सिलेंडर में LPG हैं, वो तरल अवस्ता में संग्राइट की जाती है अगला क्योशन आपके सामने तब दो तरल परदाद एक दूसरे में घुलते नहीं और सॉल्यूसन नहीं बनाते हैं तो उसे क्या कहते हैं इससन प्रकार एसा ही भरती से संबन दिते हैं क्योस्नों की त्यारी करते रहे हैं और हमारे YouTube चनल पर बने रहे हैं दोस्तों वंदे मात्रम